हेलो बच्चों, welcome to ATP star. कैसे हो मेरे यार? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों आज आपके लिए अगेन एक सुपर ट्रिक लेकर आया हूँ regarding yes peroxide effect. Peroxide effect को <clears throat> इफेक्ट भी बोला जाता है, मतलब खराश इफेक्ट भी बोला जाता है, on the basis of name of the scientist, है ना। तो भगवान की दुआ है कि वो इंडिया में पैदा नहीं हुआ, है ना, नहीं तो उसके बहुत ज़्यादा मजे ले लेते बच्चे स्कूल के अंदर। तो यहाँ पे peroxide effect जो है इसका सुपर ट्रिक अपने को जानना है डायरेक्टली क्या कर। तो देखो बच्चों, सिंपल मान लो हमारे सामने कुछ ऐसा है और हमें डालना है एच बी आर, और एच बी आर के साथ कोई पेरोक्साइड दिया। पेरोक्साइड देने के बहुत सारे तरीके हैं। पेरोक्साइड इस तरीके से भी दे सकता है आपको, बेंजोइल पेरोक्साइड, ठीक है। आ, उसके अलावा H B R R two O two भी दे सकता है या सिंपली पेरोक्साइड भी लिख सकता है। तो सबसे पहले तो हमें आइडेंटिफाई करना है, वी हैव टू आइडेंटिफाई कि भाई ये रिएक्शन peroxide effect वाली है। तो अब एक बार हमने पहचान लिया तो अब हमें करना क्या है, ठीक है। तो मैं सिंपली बता रहा हूँ, आप ऐसा करो, यहाँ पे एच बी आर जो है इसमें जो नेगेटिवली चार्ज एंटिटी है उसको पकड़ो। तो इसमें नेगेटिव चार्ज कहाँ है, इधर है, ठीक है। अब क्या करोगे, इस जो नेगेटिवली चार्ज स्पीसी है इसको, इस पाई बॉन्ड को तोड़ोगे और इस पाई बॉन्ड को तोड़ के इस नेगेटिवली चार्ज एंटिटी को उस कार्बन पे लगाओगे जिसका डिग्री कम है, जिसका डिग्री लोअर है। तो ट्रिक बहुत ही सिंपल हो गया। क्या हो गया बच्चों, कॉपी पेन लेके बैठना, ये नहीं कि सिर्फ ऐसे देखते रहो वीडियो को, ठीक है, अप्लाई करना साथ साथ। पाई बॉन्ड तोड़ो, check the carbon having lower degree, जिसका डिग्री कम है वहां पे ब्रोमीन को लगा दो, और वहां पे ब्रोमीन को लगा डाला तो लाइफ जिंगा लाला। यहाँ पे रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं है वैसे भी, तो टेंशन वाली कोई दिक्कत नहीं है। अब इससे रिलेटेड कोई भी सवाल कर सकते हो, जैसे कि मान लो ये क्वेश्चन करना है, साथ साथ मेरे साथ क्वेश्चन करना, ऐसे नहीं बस देख रहे हो, सिर्फ अप्लाई करना, उससे ही इंप्रूवमेंट आएगा। ये दिख रहा है, साथ में एच बी आर डाल दिया। डालने के बाद क्या करोगे बच्चों, डालने के बाद यहाँ पे लोअर डिग्री किसकी है, इसकी है भाई, तो यहाँ पे जो नेगेटिवली चार्ज एंटिटी यानी ब्रोमीन है वो वहां पे आएगा, बस। That is how anti Markovnikov, इसको एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, एंटी एम के एडिशन भी बोलते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे इसके अलावा एक और क्वेश्चन है, साथ साथ आप उसको भी कर लेना। मान लो यहाँ पे अपने सामने ये दे दिया, अब एच बी आर ऐड कर रखे हैं तो क्या करोगे, थिंक अबाउट इट, ठीक है। अगला सवाल ये भी करो, इसमें बताओ, इसमें H B R peroxide add करोगे तो क्या करोगे। एक चीज़ आप नोट बना के लिख लेना, क्योंकि ये चीज़ जो है ना ये एच बी आर के लिए ही एप्लीकेबल होता है। एच सी एल में peroxide effect नहीं लगता है या एच आई में peroxide effect नहीं लगता है। It is applicable only in the case of H B R, क्योंकि मैकेनिस्टिकली पता लगता है कि एच बी आर के केस में you know सारे जो स्टेप्स होते हैं वो फेवरेबल होते हैं peroxide effect का जब रेडिकल मैकेनिज्म होता है। बट हम ट्रिक की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्वेश्चन करना है तो डिग्री किसका लो है, इसका डिग्री टू है और इसका तो डिग्री बड़ा है भाई, तो यहाँ पे जिसका डिग्री लो है वहाँ पे हेलोजन लगा दोगे। सिमिलरली यहाँ पे भी बच्चों ऐसे ही करोगे, यहाँ पे हेलोजन लगा दोगे। तो इस तरीके से कोई भी सवाल बच्चों peroxide effect का आप कर सकते हो, ठीक है। तो let me sum up, simply break the pi bond, Pi bond break करके लोअर डिग्री कार्बन को देखना है और वहां पे आपको हेलोजन को, ब्रोमीन को लगाना है, ठीक है। It is applicable only for HBr in the presence of peroxide. अच्छा, अगली चीज बता देता हूँ बच्चों, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम कम्युनिटी का लिंक दिया है तो उसका हिस्सा बन जाना, वहां पे मैं मटेरियल, टिप्स बहुत कुछ शेयर करता रहता हूँ। Along with that comment section में बताइए कि वीडियो आप सभी को कैसे लग रहे हैं, अगला वीडियो कौन से टॉपिक से रिलेटेड आप सभी चाहते हैं, ठीक है। सो उससे यार मोटिवेशन मिलता है और भी आपके लिए चीजें लाने के लिए, तो डू इट, ओके। चलो, see you in the next video, bye bye, take care बच्चों एंड लव यू ऑल।